दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फोन में incoming call की एक ऐसी खुफिया सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं, एक ऐसी सीक्रेट सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिस सेटिंग को आप सभी को अपने अपने फोन में जरूर से कर लेना है। दोस्तों आप सभी के फोन पे incoming call तो जरूर से आता होगा, चाहे वो आपके दोस्त आपके फोन पे कॉल करते हो या फिर कोई भी आपके फोन पे कॉल तो जरूर से करता होगा। तो अगर आपके फोन पे कॉल आता है यानी incoming call आती है तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर से देख लीजिए, क्योंकि ये जो सेटिंग है वो आप सभी के काफी काम में आने वाली है। नॉर्मली जब भी आपके फोन पे किसी का भी कॉल आता है यानी incoming call आता है तो उस कॉल को आपके अलावा भी कोई भी उठा सकता है। सिंपली उसे स्लाइड करना है और वो आपकी कॉल को आसानी से उठा लेगा। लेकिन इस वीडियो के अंदर जो मैं आप सभी को सेटिंग बताने वाला हूं, इस सेटिंग को करने के बाद से आपकी कॉल यानी आपके फोन पे जिसका भी कॉल आता है उस कॉल को सिर्फ आप ही उठा सकते हैं, क्योंकि उस कॉल पे एक सीक्रेट लॉक लग जाएगा और उस लॉक के बारे में सिर्फ आपको ही पता होगा और उस लॉक को आप ही देख सकते हैं, आपके अलावा उसे कोई देख भी नहीं पाएगा। तो इस प्रकार की सेटिंग अगर आप अपने फोन में करना चाहते हैं ताकि जब भी आपके फोन पे किसी का भी कॉल आए तो उस कॉल को आपके अलावा कोई भी ना उठा पाए, तो चलिए मैं आपको बता देता हूं इसके लिए आप सभी को अपने फोन में कौन सी सेटिंग करनी है और इस सेटिंग को करने के बाद से कैसे आप अपने incoming call पे लॉक लगा सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी को सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना है। इसके बाद अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो आपको चैनल को भी जरूर से SUBSCRIBE कर लेना है। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर देना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में आके आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है हिडन ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको हिडन ट्रिक लिख देना है और जैसे ही आप कमेंट में हिडन ट्रिक लिख देंगे तो ये लिख के आप सभी को सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप कमेंट में हिडन ट्रिक लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूं ये कौन सी सेटिंग है और किस प्रकार से सेटिंग को आप अपने फोन में करके जब भी आपके फोन पे किसी का भी कॉल आएगा तो उस कॉल के ऊपर लॉक लग जाएगा, यानी उस कॉल को सिर्फ आप ही उठा सकते हैं और आपके अलावा कोई नहीं उठा पाएगा। तो चलिए अब मैं आपको जल्दी से सेटिंग के बारे में बता देता हूं। दोस्तों इस सेटिंग को करने के लिए आप सभी को अपने फोन में सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आप इस एप्लीकेशन को सबसे पहले अपने फोन में डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को अपने फोन में ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन आपसे कुछ परमिशन को अलाउ करवाएगा, तो वो सारी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद आप सभी को इस बटन को ऑन कर देना है और यहाँ पर आपको चेंज मोड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है, या फिर ये जो ऑप्शन है आप सभी के सामने वैसे ही आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप सभी को ये जो कॉल बटन मोड है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड सेट कर लेना है, ताकि जब भी आपके फोन पे किसी का भी कॉल आएगा तो वही पासवर्ड डालेंगे तभी आप उस कॉल को उठा पाएंगे, ठीक है। और वो जो पासवर्ड है कोई बंदे को पता नहीं होगा तो आपके फोन को दूसरा बंदा नहीं उठा पाएगा। तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड कैसे भी बना सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड बना लेता हूँ।
एक बार ऊपर की साइड और एक बार यहाँ पर नीचे की साइड। आप अपनी मर्जी से यहाँ पर इसे इस तरफ खींच सकते हैं, उस तरफ खींच सकते हैं, जैसा भी पासवर्ड बनाना चाहें वैसा पासवर्ड बना सकते हैं। अब इसे दोबारा से मैं कंफर्म कर लेता हूँ, यहाँ पर एक बार ऊपर एक बार नीचे, और यहाँ पर हमारा जो पासवर्ड है यहाँ पर सेव हो चुका है, एक बार ऊपर और एक बार नीचे, ठीक है। इसको यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर ये टेस्ट करने का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पर अगर आप गलत पासवर्ड डालेंगे, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर ये रॉन्ग बता देगा। जैसे यहाँ पर मैं अपना सही पासवर्ड डालूंगा, एक बार ऊपर एक बार नीचे, तो यहाँ पर ये जो कॉल है मेरे सामने उठ जाएगा। तो इस तरीके से आप इस सेटिंग को कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने इस वाले फोन से इस वाले फोन पे कॉल कर दिया है। अब कॉल को उठाने के लिए यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों दूसरे बंदे को नहीं पता होगा कि इसे किस तरफ खींचना है, तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। जैसे मैंने एक बार ऊपर किया था, ये गलत डल गया, तो यहाँ पर हम अपना पासवर्ड चलिए डाल लेते हैं, एक बार ऊपर और एक बार यहाँ पर नीचे। तो जैसे ही मैंने सही डाला उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं अपने कॉल को उठा सकता हूँ। तो इस तरीके से आप इस सेटिंग का इस्तेमाल करके अपने दोस्तों Incoming call पे लॉक लगा सकते हैं, ताकि आपकी को जो कॉल है वो आपके अलावा कोई दूसरा बंदा ना उठा पाए।